ईरान। वार्निंग दी है कि अगर फरवरी 2024 तक आपने नहीं बनाई वो पाइपलाइन और गैस खरीदनी शुरू नहीं की तो हम इंटरनेशनल कोर्ट में आपके खिलाफ केस करेंगे और 18 बिलियन डॉलर की पेनल्टी आपको देनी होगी।
प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी ईरानियन प्रेसिडेंट से भी बात की है।
पाकिस्तान का तिया पांचा हो चुका है, पाकिस्तान फारिग हो चुका है।
आपका 1947 से हालात खराब थे।
पाकिस्तान का तिया पांचा हो चुका है, पाकिस्तान फारिग हो चुका है। अभी पाकिस्तान का एक डेलीगेशन गया ईरान और ईरान से रिक्वेस्ट की है कि आपने हमें डेडलाइन दी थी कि वो जो गैस की पाइपलाइन का कॉन्ट्रैक्ट आपके साथ हुआ था वो आपने तो बना ली पाकिस्तान के बॉर्डर तक। अब पाकिस्तान के बॉर्डर से नवाब शाह सिंध का जो शहर है वहाँ तक हमें बनानी थी और हम नहीं बना पाए। और आपने हमें वार्निंग दी है कि अगर फरवरी 2024 तक आपने नहीं बनाई वो पाइपलाइन और गैस खरीदनी शुरू नहीं की तो हम इंटरनेशनल कोर्ट में आपके खिलाफ केस करेंगे और 18 बिलियन डॉलर की पेनल्टी आपको देनी होगी। पाकिस्तान को सात सौ इक्यासी किलोमीटर की ये पाइपलाइन बनानी थी और 750 मिलियन क्यूबिक फीट गैस रोज़ाना ईरान से खरीदनी थी। ईरान की तो पाइपलाइन बन चुकी है, पाकिस्तान की पाइपलाइन नहीं बनी और उस पे पाकिस्तान अब गया है ईरान से रिक्वेस्ट करने। इशू एक्चुअली यही था मेन कि अमेरिका पाकिस्तान को इजाज़त नहीं दे रहा। 750 million cubic feet gas per day अगर पाकिस्तान ईरान से ख़रीदता है तो ईरान को बहुत ज़्यादा बिजनेस मिल रहा है ना। तो अमेरिका की इजाज़त के बगैर तो पाकिस्तान के पॉलिटिशियन, आर्मी जनरल्स टॉयलेट नहीं जाते। तो ईरान से पाइपलाइन के लिए इजाज़त नहीं मिली, इसलिए पाइपलाइन नहीं बना सके। दूसरा, इनके पास पैसा कहाँ है कि सात सौ इक्यासी किलोमीटर की इतनी लंबी पाइपलाइन बनाएंगे। जिनके पास अपने खाने को पैसा नहीं है वो इतना बड़ा काम कैसे करेंगे। लेकिन चूंकि एग्रीमेंट किया हुआ है तो अब इंटरनेशनल कोर्ट में मामलात जाएंगे।
कहते हैं कि ये जो पाकिस्तान बनाने का आइडिया था ये ओरिजिनली हिंदुओं के लिए उनकी बेहतरी न्यू दिल्ली को बचाने के लिए किया गया।
बचाने के लिए किस तरह? क्योंकि पठान भाई चलते थे काबुल से तो सीधे दिल्ली चले जाते थे। उन्होंने कहा यार इनको ये सारा उठा के उधर कर दो, दीवार बना दो। अब देखें ना तालिबान चलता है काबुल से लेकिन इधर रुक जाता है आगे, वो यही सारी वारदात करता है पाकिस्तान में, आगे नहीं जा पाता। तो उसके उसमें पॉइंट था उनका, वो उन्होंने उन्होंने जान छुड़ाई। उन्होंने कहा यार ये बार बार ये मुसलसल हिस्ट्री में हो रहा है, ये पठान ऊपर से चलते हैं बगैर ब्रेकें लगाए सीधे इधर पहुंच जाते हैं दिल्ली में, तो ये बंद करो, ये उधर ही लड़े मरे। अब देख लेना वो आपके आके मार रहे हैं, आपको ही खा रहे हैं सारा कुछ। वो जो बजाय आगे न्यू दिल्ली पे जाने पे या दूसरा लूटने के, आपको लूट भी रहे हैं, खा भी रहे हैं, जलील भी कर रहे हैं, तो सारा कुछ यही हो रहा है। मैं उन्होंने ये this was their plan originally. उन्होंने कहा यार
और सर वो टू नेशन थ्योरी सर वो टू नेशन थ्योरी जो है वो वो बड़ी मतलब फ्लॉप साबित हुई है। अब तो बहुत लोग कहने लगे हैं कि गलत था। अभी पता नहीं आपने देखा है कि नहीं, मैंने आपको शायद भेजा तो था ट्विटर पे, मैंने लगाई थी वीडियो छोटी सी आ, उसकी प्रयागराज की, जहाँ पे मेरे परदादा का घर है।
हाँ,
तो वो जो है जी, तो लोगों को ये समझ आ गई कि हमें वैसे ही चूरन खिला के इधर ले आए और उसके बाद हुआ कुछ नहीं।
हाँ, नहीं उसमें भी स्कीम दूसरा दो एक तो मुझे वो पॉइंट जो मैंने आपको बताया है कि ये हिंदू माइंडसेट था, उन्होंने कहा इनसे जान छुड़ाएं, क्यों ये पठान भाई जो चलते हैं सदियों से आ रहे हैं, ऊपर से निकलते हैं, ठंड आती है काबुल के आसपास तो वो नीचे आके दिल्ली सीधा पहुंच जाते हैं, रुकते ही नहीं रास्ते में, रास्ते में रोकते ही कोई नहीं, उनको चैलेंज कोई नहीं करता।
हम्म।
तो उनको कहा कि दीवार बनाओ, उधर जान छुड़ाओ। एक तो ये थ्योरी थी। दूसरी इकोनॉमिक थ्योरी थी। दूसरी थ्योरी थी कि लैंड रिफॉर्म आप नहीं करना चाहते थे, आपने लैंड रिफॉर्म नहीं की। दूसरी साइड पे नेहरू साहब जो थे उन्होंने फौरन आते ही लैंड रिफॉर्म कर दी थी। और दूसरा मैं मैं कल कई चीजें पता चलती रही जब देखें, नेहरू साहब ने अपनी जिंदगी के 18 साल जेल में गुजारे थे। हमारे जो लीडर जिन्ना थे उन्होंने एक दिन भी नहीं गुजारा जेल में। आप एक आज के हालात को आप नहीं कह सकते, आपका 1947 से हालात खराब थे।
हम्म।
बल्कि मैं उसके बाद बताऊंगा आपको कि पहला डेलीगेशन अमेरिका में जो भेजा गया था, पहले साल ही दो बिलियन डॉलर मांगा था आपने। टुकड़ों पे तो पल रहे हैं आप छिहत्तर साल से तो
तो सर अगर हमें सर अगर हमें भारत कुछ पैसे दे दे तो क्या हम कश्मीर के लिए भी फिर चुप हो जाएंगे?
वो अच्छे अच्छा अच्छी अच्छा प्राइस लगाए तो सोचा सोच लेंगे इस बात में भी क्या। लेकिन वो पता नहीं उन्होंने देखिए आप क्रिकेट मैच आप क्या चीज नहीं बेचते, आप क्रिकेट मैच तक बेच देते हैं, हर चीज बेच देते हैं। इस पे आप पता नहीं फिर या फिर उनको जरूरत ही नहीं होगी। वैसे भी उन्होंने बगैर पैसों के ले लिया तो आपको मेरा मकसद है अब उस पर पैसे देने की क्या जरूरत है। हमें पाकिस्तान को कौन सा एतराज है उस पर, कोई या तो एतराज हो।
सर आईपीएल में सऊदी अरब बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कर रहा है इंडिया में, और हम यहाँ पर जो है वो आईएमएफ के सामने नाक रगड़ते हैं, सऊदी अरब के आगे हाथ जोड़ते हैं, और वो बगैर कोई हाथ जोड़े बगैर नाक रगड़े उनके यहाँ इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट जो है सिक्सटी बिलियन डॉलर्स की जो है आईपीएल में इन्वेस्टमेंट कर रहा है सऊदी अरब। तो सर इस वक्त हमें कोई जोश नहीं आ रहा कि हमारा इस्लामिक कंट्री उधर जा रहा है भारत?
भाई अब जब हम उनसे पैसे मांग के अपना कारोबार चलाते हैं, हम किस तरह एतराज, किस मुंह से एतराज करेंगे उनकी पॉलिसीज पे? सवाल ही नहीं पैदा होता। बल्कि सबसे बड़ी बात तो ये है यूएई के अंदर जो उन्होंने, जो मैं समझता हूँ जो बहुत बड़ा उन्होंने जो एक स्टेप लिया है और आपको उन्होंने बिल्कुल चुप करा दिया है, कश्मीर के अंदर सारी इन्वेस्टमेंट उन्होंने यूएई की करवा दी है,
हम्म।
जिनके टुकड़ों पे आप पल रहे हैं। अब करें बात उनसे भाई। और जो मुझे अब अगला अगली फिक्र आरजू ये है, उन्हें अब जंग वंग चीजें करने की जरूरत नहीं है। आपके अपने कश्मीरी जब देखेंगे कि वहां पे दूध की नहरें चल रही हैं तो फिर क्या करेंगे आप? किस तरह चुप कराएंगे अपने कश्मीरियों को भाई? वो तो पहले ही बातें बातें हो रही है, इधर वाले कश्मीरी, उधर माल ऑफ कश्मीर बन रहा है, वहां पे मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं, हॉस्पिटल बन रहे हैं, दुनिया के सबसे बड़ा ऊंचा ट्रेन का पुल बना दिया उन्होंने। उधर जो सारी डेवलपमेंट हो रही है उसको किस तरह अपने कश्मीरियों को चुप कराएंगे भैया?
एक ऐसी खबर जिसका किसी को इंतजार भी नहीं था और उम्मीद भी नहीं थी। प्रेसिडेंट रईसी ने बात की है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब से, हेल्प मांगी गई है, दरखास्त की गई है कि इस क्राइसिस को एस्केलेट होने से रोका जाए। इस जंग को रुकवाने में कोई कंट्री बड़ा अहम किरदार अदा कर सकता है तो इंडिया है।
ईरान चाहता है कि गाजा पर होने वाले इजरायली हमलों को रुकवाने में भारत भूमिका निभाए।
मोदी जी ने जो ईरानियन प्रीमियर से बात की है, उससे पहले यूएई की उन्होंने उनसे कॉल की है। मैं समझता हूँ it will be very effective compare to the Tony Blinken's efforts और किसी और की। और दूसरा और तो कोई किसी को कोई तवज्जो ही नहीं दे रहा।
प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी ईरानियन प्रेसिडेंट से भी बात की है। आपके।
मेरे ख्याल में जो भारतीय डिप्लोमेसी है, it can play a vital role in that area, neutral. तो जब अमेरिका की डिप्लोमेसी काम नहीं कर रही वहां पे, तो किसी ऐसे किरदार की जरूरत है जो न्यूट्रल हो, जिसके जिसके खिलाफ इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर इतने ज्यादा सेंटीमेंट ना हो। तो मैं समझता हूँ इनकी कॉल मोदी जी ने जो ईरानियन प्रीमियर से बात की है, उससे पहले यूएई की उन्होंने उनसे कॉल की है। मैं समझता हूँ it will be very effective compare to the Tony Blinken's efforts और किसी और की। और दूसरा और तो कोई किसी को कोई तवज्जो ही नहीं दे रहा।
आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।